हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रिंसवुड एजुकेशन में। पिछली क्लास में एक्सरसाइज फर्स्ट ए कराई गई थी, इस क्लास में एक्सरसाइज फर्स्ट बी कराएंगे। तो देखिए एक्सरसाइज फर्स्ट बी का क्वेश्चन नंबर वन, मल्टीप्लाई, माने मल्टीप्लाई करना है किसका किसका, फर्स्ट नंबर में सिक्सटीन बाई नाइन, सिक्सटीन और नाइन का मल्टीप्लाई करना है। तो पहले मल्टीप्लाई के रूप में लिख लें सिक्सटीन इंटू नाइन, आपने ऐसे राइट किया। अब सिक्सटीन और नाइन इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर की फोर कैरी फाइव लगा, नाइन वन जा नाइन और फाइव फोर्टीन, तो वन हंड्रेड फोर्टी फोर आ गया। यही आंसर हो गया आपका। देखिए नेक्स्ट जो सेकंड पार्ट है इसमें 18 बाई माइनस सिक्स, एट्टीन और माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई करना है। तो आपने पहले राइट किया 18 इंटू माइनस सिक्स, इस तरह से राइट किया। अब देखिए जो मल्टीप्लाई में सबसे पहले नंबर से साइन से साइन का मल्टीप्लाई करते हैं, किसका, साइन से साइन का मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये देखें 18 आपका प्लस का नंबर है और ये माइनस का नंबर है, तो प्लस और माइनस का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। फिर इसका नंबर से नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं, तो 18 और 6 का मल्टीप्लाई कर लें। अगर आपको सीधे आ रहा है तो आ रहा है, नहीं तो फिर 18 और 6 का मल्टीप्लाई करके देख लें कितना आता है। तो जैसे सपोज करिए कि आपने 18 और 6 का मल्टीप्लाई किया, सिक्स एट जा सिक्स एट जा फोर्टी एट की एट कैरी फोर, सिक्स वन जा सिक्स फोर टेन, वन हंड्रेड एट आ गया। अगर सीधे आपको टेबल आती है तो एटीन सिक्स जा वन हंड्रेड एट ऐसे आता है। अगर नहीं आता है तो आपने मल्टीप्लाई करके देख लिया कि कितना आएगा, वो आपने रख दिया, तो 108 रख दिया, तो माइनस वन हंड्रेड एट आंसर आ गया। अब देखिए थर्ड और फोर्थ नंबर, तो थर्ड में 36 बाई माइनस इलेवन, तो 36 को मल्टीप्लाई करना माइनस इलेवन से, तो पहले साइन साइन का मल्टीप्लाई करेंगे, बिल्कुल उसी तरह से साइन और साइन का मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये प्लस का नंबर है माइनस का नंबर है, तो प्लस माइनस का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। फिर 36 और 11 का मल्टीप्लाई करके देख लेंगे कितना आ रहा है, वो आंसर आप राइट कर लेंगे। ऐसे ही फोर्थ नंबर है माइनस ट्वेंटी एट बाई फोर्टीन, इसमें भी माइनस ट्वेंटी एट का मल्टीप्लाई करना है, फोर्टीन से करना है। तो पहले साइन साइन का मल्टीप्लाई किया तो माइनस का ये नंबर है और ये प्लस का नंबर है, तो माइनस प्लस का मल्टीप्लाई माइनस, और 28 और 14 का मल्टीप्लाई करके देख लेंगे कितना आ रहा है, वो आंसर आप राइट कर देंगे, तो माइनस में आंसर आ जाएगा। तो ये थर्ड और फोर्थ आप कर लेंगे, कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। जिनको कोई प्रॉब्लम होगी तो वो थर्ड और फोर्थ को पूछ लेंगे। अब देखिए फिफ्थ नंबर, Minus fifty three by eighteen, तो बिल्कुल उसी तरह से माइनस फिफ्टी थ्री आपने राइट किया इंटू एटीन, इस तरह से राइट किया। अब साइन साइन का मल्टीप्लाई करें तो ये माइनस का नंबर है, ये प्लस का नंबर है, तो माइनस प्लस का मल्टीप्लाई माइनस फिफ्टी थ्री और एटीन को मल्टीप्लाई कर लें, कितना आ रहा है तो 53, तो साइड में आप कर लें तो 53 इंटू एटीन, जो क्वेश्चन होगा उसी के साइड में आप ये कर लेंगे जिससे आपका रॉन्ग ना हो। तो अब 8 से पहले मल्टीप्लाई करें तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर की फोर कैरी टू, एट फाइव जा फोर्टी और टू फोर्टी टू आ गया, वन नंबर से मल्टीप्लाई हो गया। अब वन से करते हैं तो वन थ्री जा थ्री, यहां से लिखना शुरू करेंगे, वन फाइव जा फाइव। अब दोनों को ऐड कर लें तो फोर थ्री टू फाइव और फोर फाइव नाइन, तो कितना आ गया नाइन हंड्रेड फिफ्टी फोर आ गया, नाइन हंड्रेड फिफ्टी फोर। तो आपने क्या देखा कि माइनस का 954 आ गया, यही आंसर हो गया। अब जैसे सिक्स पार्ट है minus thirty five by zero, तो इसमें minus thirty five into zero, zero से किसी नंबर को मल्टीप्लाई करें तो क्या आता है, जीरो आता है। अब चाहे हम जीरो का वन में मल्टीप्लाई करें तो जीरो आएगा, जीरो का टू में मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आएगा, जीरो का माइनस सिक्स में मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आएगा। इसी तरह से जीरो का मल्टीप्लाई अगर माइनस थर्टी फाइव में करते हैं तो क्या होगा आंसर, डायरेक्ट आप लिख सकते हैं जीरो आएगा, यही आंसर हो गया। Seventh part zero by minus twenty three, तो जीरो और माइनस ट्वेंटी थ्री का मल्टीप्लाई करना है तो आपने क्या लिखा, जीरो इंटू माइनस ट्वेंटी थ्री, ऐसे राइट किया। अब देखिए जीरो का किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, जीरो आता है, तो एट is हो जाएगा आंसर जीरो, ये आंसर हो गया आपका। अब देखिए इसमें eighth part minus sixteen by minus twelve, minus sixteen और माइनस ट्वेल्व का इंटू करना है तो minus sixteen into minus twelve ऐसे आपने राइट किया। राइट करने के बाद में साइन से साइन को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा। सिक्सटीन और ट्वेल्व इन दोनों का मल्टीप्लाई साइड में कर लेंगे, साइड में करके लिख देंगे, वही आंसर हो जाएगा। नाइन्थ नंबर, तो ये एट्थ नंबर हो गया आपका। तो इसको आप करेंगे और करने के बाद कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे, जिनको कोई प्रॉब्लम होगी तो वो पूछ लेंगे। देखिए अब ninth number minus one hundred five by minus eight, इसको मल्टीप्लाई करना तो बिल्कुल सेम उसी तरह से माइनस वन हंड्रेड फाइव लिखा आपने इंटू माइनस एट। आप दोनों को भी ब्रैकेट में यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ऐसे आप कि माइनस वन हंड्रेड फाइव है इंटू माइनस एट।
अब सबसे पहले माइनस माइनस का मल्टीप्लाई क्या हो गया, प्लस हो गया। तो प्लस आप लगा भी सकते हैं, क्योंकि प्लस स्टार्टिंग का वही नंबर अकेले रहेगा, तो प्लस आप शुरुआत में लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते, तो प्लस का माना जाएगा वो। अब 105, तो ये प्लस हो गया 105 और 8 का मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए अब इसको डायरेक्ट जैसे मान लो नहीं कर सकते हैं, तो आप उसके साइड में कर लें, क्योंकि साइड में जो बड़े नंबर्स होंगे मल्टीप्लाई के लिए उनको साइड में कर लेंगे, जो आएगा आंसर उसको लिखेंगे। तो साइड में आपका रहेगा कि नहीं हाँ आपने मल्टीप्लाई किया है, जिससे आपका रॉन्ग ना हो, और दूसरा साइड में बना रहेगा तो वो जस्टिफाई भी हो जाएगा। तो 105 और 8 का मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 5 जा 40, 40 की 0 कैरी 4 लग गया आपका। 8 का 0 मल्टीप्लाई करें तो 8 0 जा 0 और 4 उसमें प्लस कर देंगे तो 4 आ गया, 8 1 जा 8, तो कितना आ गया 840। तो हो गया ये प्लस का 840, इसको ऐसे राइट कर सकते हैं या केवल इक्वल टू 840, क्योंकि दोनों आपका प्लस में ही है, तो यही आंसर हो गया। इसके बाद नंबर टेंथ है minus thirty six by minus fifty, इसको मल्टीप्लाई करना है तो माइनस थर्टी सिक्स इंटू करना है किसमें, माइनस फिफ्टी से। तो सबसे पहले साइन से साइन को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब 36 और 50 का मल्टीप्लाई कर लें तो मल्टीप्लाई साइड में आप कर लें 36 इंटू फिफ्टी आप करें तो देखिए एक तो तरीका हो गया आपका, जीरो का पहले मल्टीप्लाई दोनों में कर लें, फिर फाइव का मल्टीप्लाई कर लें, फिर दोनों को ऐड कर लें। तो जैसे आपने किया जीरो सिक्स जा जीरो, जीरो थ्री जा जीरो, जीरो जीरो आ गया। अब फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव सिक्स जा थर्टी की जीरो कैरी थ्री, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और थ्री एटीन। अब इनको ऐड कर लें तो जीरो जीरो एट वन इतना आ गया। आप जैसे डायरेक्ट करना चाहते हैं इसमें, क्योंकि फिफ्टी में फाइव के बाद जीरो लगा हुआ है तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं आप, जैसे थर्टी सिक्स इंटू फिफ्टी, देखिए फाइव का इसमें मल्टीप्लाई कर लें, जितना आ जाएगा उसमें एक जीरो लगा दें। तो देखिए फाइव सिक्स जा थर्टी की जीरो कैरी थ्री, फाइव थ्री जा फिफ्टीन थ्री एटीन, वन एट्टी आया, इसमें एक जीरो था तो एक जीरो लगा दिया तो एटीन हंड्रेड आ गया। आप ऐसे भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं जीरो के मामले में। तो ये आपका आ गया वन थाउजेंड एट हंड्रेड, यही आंसर हो गया। एलेवेंथ नंबर है minus twenty eight by minus one, तो इसमें माइनस ट्वेंटी एट को मल्टीप्लाई करना है किससे, माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है। तो पहले साइन से साइन को मल्टीप्लाई करें तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस, और वन का किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करने पर वही नंबर आता है। वन का अगर टू मल्टीप्लाई करें तो टू आएगा, वन का थ्री में मल्टीप्लाई करें थ्री आएगा, वन का फिफ्टीन में मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन आएगा। तो ऐसे ही ट्वेंटी एट का वन में मल्टीप्लाई करने पर क्या आ जाएगा, twenty eight. It is the answer.
और जो ट्वेल्थ नंबर है twenty five by minus eleven, तो twenty five into minus eleven आपने राइट किया। उसके बाद में साइन से साइन का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का नंबर है, ये माइनस का है तो प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस हो जाएगा। इसके बाद 25 और 11 का मल्टीप्लाई साइड में कर लेंगे और जितना आ जाएगा वो आंसर लिख देंगे, तो माइनस का आंसर आ जाएगा। तो 12 नंबर आप कर लेंगे, कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे, जिनको कोई प्रॉब्लम होगी वो पूछ लेंगे। Question number second, find each of the following products. Products में मल्टीप्लाई करना है, क्या करना है आपको, मल्टीप्लाई करना है। तो अभी तक आप टू टू नंबर लेकर के मल्टीप्लाई कर रहे थे, इसमें थ्री नंबर्स आ गए, तो थ्री नंबर्स, तो कभी फोर नंबर्स भी आ जाएंगे, फाइव नंबर्स भी आ जाएंगे। तो इस तरह से इनको मल्टीप्लाई करने के लिए आप क्या करते हैं कि जो फर्स्ट टू नंबर्स का है इनका मल्टीप्लाई कर लें। तो देखिए थ्री भी प्लस का नंबर है, भी प्लस का नंबर है, तो थ्री फोर या ट्वेल्व, तो प्लस का ट्वेल्व आ गया आपका इंटू, तो इन दोनों का तो मल्टीप्लाई आपने कर दिया, कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया। अब ये इंटू माइनस फाइव का मल्टीप्लाई रह गया, इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व आया इंटू माइनस फाइव, ऐसे राइट किया, इक्वल हो जाएगा। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्लस का नंबर है, माइनस का है, तो प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, तो माइनस का सिक्सटी, यही आंसर हो गया। अब देखिए सेकेंड नंबर जैसे है, बिल्कुल सेम उसी तरह से पैटर्न है कि जो फर्स्ट टू नंबर्स का इनका मल्टीप्लाई करें तो ये प्लस का नंबर है और ये माइनस का नंबर है, तो प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस टू फाइव जा टेन, तो माइनस का ये टेन आ गया। अब इसमें तो इन दोनों का मल्टीप्लाई हो गया, माइनस टेन आ गया। अब इसका मल्टीप्लाई करना है इंटू माइनस सिक्स, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस टेन सिक्स जा sixty, it is the answer, तो प्लस सिक्सटी आंसर हो गया। थर्ड नंबर है आपका, तो ये फर्स्ट टू नंबर्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव और माइनस एट का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस फाइव एट जा फोर्टी इंटू, तो प्लस फोर्टी आ गया, और इसमें मल्टीप्लाई करना तो इन दोनों का मल्टीप्लाई ये हो गया। अब आगे इंटू माइनस थ्री, तो अब देखिए प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस फोर्टी और थ्री का मल्टीप्लाई करें तो थ्री फोर जा ट्वेल्व और वन जीरो था, वन जीरो लगा दिया, माने थ्री जीरो जा जीरो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, माइनस वन ट्वेंटी आंसर हो गया। अब फोर्थ नंबर बिल्कुल सेम इसी प्रोसेस है, माइनस सिक्स का सिक्स में मल्टीप्लाई पहले करें तो माइनस और प्लस का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या आ गया, माइनस थर्टी सिक्स आ गया। इनटू आपको करना है माइनस टेन का और मल्टीप्लाई अभी करना है, तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस थर्टी सिक्स टेन जा थ्री सिक्सटी हो जाएगा, माने वन का मल्टीप्लाई करने पर ए आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा, वन जीरो लगा देंगे तो थ्री सिक्सटी आंसर हो गया।
बिल्कुल देखिए फिफ्थ नंबर इसी तरह से सेवन और एट का माइनस एट का मल्टीप्लाई पहले कर लेंगे, फिर जो आएगा उसमें थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे। और सिक्स नंबर में भी माइनस सेवन का मल्टीप्लाई माइनस थ्री से करेंगे, जो आएगा उसमें फिर फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो इनको करेंगे, करके कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होगी तो आप पूछ लेंगे। Question number third, find each of the following products, माने इनका मल्टीप्लाई फाइंड करना है। तो देखिए इसमें फोर नंबर्स हैं, one two three four, four numbers हैं। तो हम क्या करें, फर्स्ट टू नंबर्स का मल्टीप्लाई कर लें, थर्ड और फोर्थ नंबर का मल्टीप्लाई कर लें, फिर जो आ जाएगा फिर उन दोनों का मल्टीप्लाई कर लेंगे। देखिए इस अकॉर्डिंग करते हैं। तो फर्स्ट टू नंबर्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें माइनस का है, ये भी माइनस का नंबर है, तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस फोर फाइव जा ट्वेंटी, ये आपका आ गया। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर आ गया प्लस का ट्वेंटी आ गया। अब इन दोनों नंबर का जो थर्ड और फोर्थ नंबर है इनका मल्टीप्लाई कर लें, तो इन टू इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लेंगे तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस एट टेन जा एट्टी। तो फर्स्ट टू नंबर का मल्टीप्लाई प्लस ट्वेंटी आ गया और थर्ड और फोर्थ नंबर का मल्टीप्लाई प्लस एट्टी आ गया। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लें तो प्लस प्लस का मल्टीप्लाई प्लस हो जाएगा और इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी और एट्टी का मल्टीप्लाई कर लें तो टू एट जा सिक्सटीन और एक जीरो इसका एक जीरो इसका मिला करके दो जीरो इसमें लगा देंगे, माने सिक्सटीन हंड्रेड आ गया। Sixteen hundred it is the answer. अब देखिए सेकंड नंबर है इसका minus six into minus five into minus seven into minus two into minus three. इसमें आपके फाइव नंबर्स हैं, फाइव नंबर्स हैं तो फर्स्ट टू का मल्टीप्लाई कर लेंगे, थर्ड और फोर्थ नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे और फिर मल्टीप्लाई के लिए क्या बचेगा, माइनस थ्री बच जाएगा। तो सबसे पहले करते हैं फर्स्ट टू नंबर का मल्टीप्लाई, तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस सिक्स फाइव जा थर्टी, ये आ गया इंटू, तो इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई हो गया। अब इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई कर लें तो ये माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस सेवन टू जा फोर्टीन इंटू इन दोनों का मल्टीप्लाई प्लस थर्टी हो गया, माइनस सेवन और माइनस टू का मल्टीप्लाई फोर्टीन हो गया। अब बचा क्या आपका, माइनस थ्री बचा, तो माइनस थ्री को मल्टीप्लाई के रूप में लिख लेंगे। अब देखिए इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई कर लें तो प्लस प्लस का मल्टीप्लाई प्लस और थर्टी और फोर्टीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू और एक जीरो है तो एक जीरो लगा दिया, ये आ गया इंटू माइनस थ्री।
अब इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री जीरो जीरो, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो minus one thousand two hundred sixty, यही आंसर हो गया। Third part minus sixty into minus ten into minus five into minus one, four numbers हैं तो फर्स्ट टू नंबर का मल्टीप्लाई कर लें, थर्ड और फोर्थ नंबर का मल्टीप्लाई कर लें, जो आ जाएगा उन दोनों का फिर मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस सिक्सटी और टेन का मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए वन सिक्स जा सिक्स, एक जीरो इसका एक जीरो इसका, दोनों जीरो आ गए इसके, तो ये बन गया आपका इंटू इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस फाइव वन जा फाइव। अब ये जो नंबर आ गए ये फिर मल्टीप्लाई में है तो इनको हम मल्टीप्लाई कर लें तो देखिए फाइव जीरो जा जीरो, फाइव जीरो जा जीरो, फाइव सिक्स जा थर्टी, थ्री थाउजेंड आ गया। प्लस प्लस का मल्टीप्लाई प्लस ही आएगा तो प्लस आप लगा भी सकते हैं, इट इज द आंसर. देखिए फोर्थ नंबर है minus thirty into minus twenty into minus five, तो इसमें फर्स्ट टू नंबर का मल्टीप्लाई कर लें तो पहले साइन का मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस होगा और थर्टी और ट्वेंटी का मल्टीप्लाई कर लेंगे जो आ जाएगा इंटू माइनस फाइव, फिर उन दोनों का मल्टीप्लाई कर लेंगे तो जो आंसर आ जाएगा वही आप कमेंट बॉक्स में दे देंगे आंसर, और जिनको कोई प्रॉब्लम होगी तो वो, वो कमेंट बॉक्स में पूछ लेंगे। Fifth part minus three into minus three into minus three into minus three, ऐसे करके आपका कितनी टाइम्स है, सिक्स टाइम्स है। तो जब सिक्स टाइम्स है तो इसको सिक्स टाइम्स हम राइट कर लें। सिक्स टाइम राइट करेंगे तो माइनस थ्री वन टाइम हो गया, minus three into minus three into minus three into minus three into minus three, तो कितने टाइम्स हो गया, सिक्स टाइम्स हो गया, one two three four five six, six times given था तो सिक्स टाइम्स आपने राइट कर लिया। अब देखिए इसमें जो फर्स्ट टू नंबर्स हैं इनको मल्टीप्लाई करके राइट कर लें, थर्ड और फोर्थ नंबर का मल्टीप्लाई करके लिख लें, और फिर फिफ्थ और सिक्स का मल्टीप्लाई करके लिख लें। तो इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करके लिख रहे हैं तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस थ्री थ्री जा नाइन इंटू इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे तो इन दोनों करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस का नाइन हो जाएगा, इंटू इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का नाइन। अब इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई कर लें तो प्लस प्लस का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, प्लस नाइन नाइन जा एटी वन।
इंटू ये आपका आ गया, इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई कर लिया तो क्या बचा आपका, प्लस नाइन बचा। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस प्लस का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, प्लस नाइन वन जा नाइन, नाइन एट जा सेवेंटी टू, तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, यही आंसर आ गया आपका। अब देखिए फिर सिक्स पार्ट है, minus five into minus five into minus five into minus five, ये फाइव टाइम्स है, फाइव टाइम्स राइट कर लें। सबसे पहला काम फाइव टाइम्स राइट कर लेंगे तो minus five into minus five into minus five into minus five into minus five, ये फाइव टाइम्स राइट कर लिया आपने। देखिए फर्स्ट टू नंबर का मल्टीप्लाई कर लें, फिर थर्ड और फोर्थ नंबर का मल्टीप्लाई कर लें, और ये आपका अकेला बच जाएगा। तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी प्लस ट्वेंटी फाइव आ जाएगा और ये आपका बच गया इंटू माइनस फाइव। अब देखिए इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई करना है तो प्लस प्लस का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई तो आप करके देख सकते हैं कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव के फाइव कैरी टू, फाइव टू जा टेन टू ट्वेल्व। अब टू से मल्टीप्लाई करें, टू फाइव जा टेन की जीरो कैरी वन, टू टू जा फोर वन फाइव, ऐड कर लें five two five one six, six hundred twenty five आ गया इन टू। तो ये इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई आपका ये आ गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, इंटू है आपका जो बच रहा है माइनस फाइव। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो प्लस माइनस का मल्टीप्लाई देखो माइनस हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव और फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव की फाइव कैरी टू, फाइव टू जा टेन टू ट्वेल्व की टू कैरी वन, फाइव सिक्स जा थर्टी वन, थर्टी वन, तो आ जाएगा minus three thousand one hundred twenty five. It is the answer. Seventh part, minus one into minus one into minus one, ये आपका कहाँ तक है, टू हंड्रेड टाइम्स रिटर्न है। तो टू हंड्रेड टाइम्स तो इसको नहीं रखा जा सकता है क्योंकि माइनस वन है। तो जैसा आपने इसके थ्योरी में आपने पढ़ा है, इसके फार्मूले में पढ़ा है, जो उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए गए थे, उसमें जो आपने पढ़ा है तो क्या पढ़ा है कि माइनस वन का मल्टीप्लाई अगर हम इवन टाइम्स करते हैं, इवन टाइम्स, इवन टाइम्स का मतलब है कि माइनस वन टू टाइम्स आ जाए, माइनस वन फोर टाइम्स आ जाए, माइनस वन सिक्स टाइम्स आ जाएगा, माने इवन टाइम्स आए। तो अगर इवन टाइम्स आता है तो उसका साइन जो होगा वो प्लस का होगा और वन का वन में इंटू करने पर वन आता है, माने प्लस वन आ जाएगा। कितना आ जाएगा? प्लस वन आ जाएगा। तो यहाँ टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड कैसा है? इवन टाइम, इवन नंबर है। तो जब इवन नंबर है तो इसका मतलब है कि इवन टाइम्स माइनस वन लिखा हुआ है, तो इसका मतलब इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? प्लस वन। यही आंसर हो जाएगा, सीधे डायरेक्ट आप लिख लेंगे इसको। अब जैसे इसमें है जो एट्थ पार्ट है, minus one into minus one into minus one into dot dot one seventy one times. तो अब देखें कि इसमें इवन टाइम्स नहीं आ रहा है, माइनस वन इंटू में माइनस वन कितने टाइम्स आ रहा है? ऑड टाइम्स आ रहा है, क्योंकि वन सेवेंटी वन क्या है? ऑड नंबर है, ऑड नंबर है, तो ऑड टाइम्स आ रहा है। तो जब minus one into minus one into minus one ये ऑड टाइम्स हो तो वहां पर साइन जो आता है आठ टाइम्स में माइनस आता है और वन वन का इंटू जो है वन ही आ जाता है, तो माइनस वन आता है। Question number four, what will be the sign of the product if we multiply ninety negative integers and nine positive integers. तो यहां पर क्या पूछा गया? What will be the sign of the product, माने इस प्रोडक्ट का साइन क्या होगा, साइन कौन सा आएगा, माइनस का साइन आएगा कि प्लस का आएगा। If we multiply ninety negative integers, माने नाइन्टी आपके निगेटिव Integers हैं और नाइन पॉजिटिव Integers हैं। तो इसके लिए देखिए जो पॉजिटिव Integers हैं, पॉजिटिव Integers का हम कितनी बार भी मल्टीप्लाई करें, जैसे कि plus two into plus two into plus two, तो भी आपका क्या होगा, प्लस प्लस का मल्टीप्लाई प्लस में आता है, टू टू जा फोर टू जा एट हो जाएगा। अगर वो माइनस में हो तो इफेक्ट पड़ेगा, प्लस में चाहे टू टाइम्स हो, थ्री टाइम्स हो, फोर टाइम्स हो, नाइन टाइम्स हो, तो प्लस के नंबर्स में मल्टीप्लाई जो होगा वो प्लस का ही रहेगा। तो ये सोल्यूशन में तो what ever, इसको किस तरह से यूज करेंगे, whatever may be the number of positive integers, positive integers, whatever may be the number of positive integers, कि पॉजिटिव Integers कितने भी नंबर में हो, कितने भी बार पॉजिटिव Integers आए, it will not affect, it will not affect The sign of product, the sign of product माने जो प्रोडक्ट आएगा उसका, उसके साइन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। और यहां पर देखें जो निगेटिव Integers का इफेक्ट पड़ता है, तो हियर 90 इज इवन, माने 90 निगेटिव Integers आए ना, तो 90 is even and the product of, the product of even number of, even number of negative integers, negative integers is positive. देखिए हियर 90 इज इवन, कि जो निगेटिव Integers आ रहे हैं वो कितने आ रहे हैं, 90 आ रहे हैं, और 90 कैसा है, 90 नंबर जो है इवन है, तो, तो the product of even number of negative integers, अगर इवन टाइम निगेटिव Integers आया है तो उसका जो प्रोडक्ट होगा वो पॉजिटिव होगा, इवन टाइम्स आया है तो। So the sign of दो, so the sign of product will be, so the sign of product will be positive. तो साइन कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि आपके कितने आए यहां पर देखिए 90 निगेटिव Integers हैं, कितने हैं, 90 निगेटिव Integers, 90 हैं निगेटिव Integers हैं और 9 पॉजिटिव Integers हैं, 9 पॉजिटिव Integers हैं, पॉजिटिव Integers. अगर इनको हम करते हैं, अगर इसको हम करके देखें तो जो 90 निगेटिव Integers होंगे तो इसका मतलब है कि इवन टाइम निगेटिव Integers आए हैं तो उनका प्रोडक्ट हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, और 9 पॉजिटिव Integers आए हैं तो उनका भी, तो 9 पॉजिटिव Integers का क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव यानी प्लस इंटू प्लस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, माने पॉजिटिव होगा। तो यही आपका आंसर हो जाएगा प्लस।
Question number 5, what will be the sign of the product if we multiply 103 negative integers and 65 positive integers? तो बिल्कुल 4 की तरह ही क्वेश्चन है आपका कि इसका प्रोडक्ट का साइन क्या होगा अगर 103 निगेटिव Integers हैं और 65 पॉजिटिव Integers हैं। देखिए इसका सोल्यूशन होगा whatever may be the number of positive integers, the number of positive integers, positive integers, it will not affect the, it will not affect the sign of product, the sign of product. Means क्या हो गया कि पॉजिटिव Integers के चाहे जितने पॉजिटिव Integers हों, चाहे वो ऑड टाइम्स हों या इवन टाइम्स हों, उसका प्रोडक्ट के साइन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। और यहां पर निगेटिव Integers का प्रोडक्ट के साइन पर इफेक्ट पड़ता है। तो निगेटिव Integers कितने हैं? 103। तो हियर 103 ये कैसा नंबर है? Is odd. 103 कैसा है? 103 निगेटिव Integers आए हैं, तो ये कैसा है? 103 ऑड है। And the, the product of odd time, odd time negative integers, negative integers, here 103 is odd, odd है तो इसका मतलब ऑड टाइम अगर निगेटिव Integers आया है तो उसका प्रोडक्ट, तो and the product of odd time negative integers will be of minus sign, यानी निगेटिव। कैसा होगा जाएगा? निगेटिव होगा, will be of negative. तो यहां पर निगेटिव होगा और इसके साइन का इफेक्ट नहीं पड़ेगा जो पॉजिटिव Integers आए हैं, तो इसका मतलब हो जाएगा so the sign of, the sign of product will be negative, negative. इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं, इसी में लगा सकते हैं, क्या कितना आया है, 103 निगेटिव Integers आए हैं, 103 निगेटिव Integers हैं, निगेटिव Integers, और 65 पॉजिटिव Integers हैं, पॉजिटिव Integers ये आए हुए हैं। तो इसमें देखें कि जो 103 निगेटिव Integers आए हैं तो ये 8 टाइम निगेटिव Integers हैं, तो 8 टाइम निगेटिव Integers का मल्टीप्लाई जो होगा वो माइनस में होगा, इनटू 65 पॉजिटिव Integers आए हैं, तो इसका मतलब ये आपका पॉजिटिव Integers चाहे जितने टाइम्स आए उसका मल्टीप्लाई प्लस में ही होता है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, तो माइनस प्लस का मल्टीप्लाई माइनस हो जाएगा, तो इसका मतलब ये निगेटिव आ जाएगा आपका, तो ये will be negative, negative आएगा, और निगेटिव को आप ऐसे भी समझ सकते हैं। अपने नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज फर्स्ट बी के क्वेश्चन नंबर 6 से कराएंगे। मैथ्स की सभी क्लासेज देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से जाकर आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।